हेलो, नमस्कार किसान सात्यों, इंडियन टेक्निकल फर्मिंग चैनल में आपका सवागत है, जहां पर बात उत्ती है केवल और केवल किसानगी, मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका सवागत है, मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निक और आज मैं आपके लिए खित्ती से जुड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूं इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूं कि कपास की खित्ती में कौन-कौन से खात डाले वा कौन-कौन से सपरे करे जिससे कि हमें कम खर्च वा कम समय में ज्यादा से ज्यादा फसल की पै इंडियन टेक्निकल फार्मिंग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि अन्य किसानों को खिती से जूड़ी से भी जानकारी प्राप्त हो और आने वाली वीडियो की नोटिविकेशन आपको बिलती रहे चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं किसान साथ्यों जुलाई मेने में कपास की फसल दो से तीन मेने की हो जाती है अब हम इसके अंदर कौन कौन सी खाट डाले जिससे की फसल की पैदावार अच्छी हो बात करते हैं खादगी सबसे पहले खेत की अच्छी तरह निराई हुआ गुडाई कर दे जिससे की खेत में पूरी तरह नश्ट हो जाई अब हम बात करते हैं खादगी अगर आप डियेप का इस्तेमाल करते हो तो एक अंकड के लिए 50 किलो डियेपी वह 25-30 किलो पुटास वह 10 किलो जिंक 21% वाली ही डाले अगर आप स्सपी का उप्यों करते हो यानि सिंगल सुपर फासपेट तो ए एक अंकड के लिए दो कट्टे स्सपी 25-30 किलो पुटास वह 10 किलो जिंक 21% वाली ही डाले खाद की आप मशीन की साथा से विजाई भी कर सकते हो अगर आप स्प्रे के रूम में खादगा इस्तेमाल करते हो तो एक अंकड के लिए 1 किलो अन्पिके 1919 का ही स्प्रे करें एक के जाज के अनुशार भी कर सकते हो पुद्य को नाइट रोजन फास पॉर्श वा पुटास की सबसे अधिक मातरा में आऊ सकता अती है अब हम बात करते हैं स्प्रे की कपास की पचल में पहला स्प्रे माहू कीट तेला की रोक थाम के लिए अलकी दवाय का ही स्प्रे करें जै अगर पोद्य पर फूल आना सुरू हो जाए तो फूलो की संक्या में वर्दी वाय फूलो को जोड़ने से रोकने के लिए पलायनोफिक्स जैसे टोनिक का ही सप्रे करें पलायनोफिक्स कल्टार या चमक्तकार जैसे टोनिक का ही इस्तेमाल करें चारी से पचास क्राम पलाय फल एकदम सोस्त होता है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर वा कमेंट करें और इंडियन टेक्निकल फार्मिंग को सब्सक्राइब करें ता कि आने वाली वीडियो के आपको लोगी कि मेल ये अएब करेंस्थ एनेमे know